हम खड़े हैं करनाल लोकसभाक्षेत्र के गाउं कारलो में जिसको कालरम के नाम से भी जाड़ा जाता हमारे साथ हैं यह नैशनल लोगदल के लोकसभा के उमिद्वार घरमीर पाटा के इसे पूछते हैं दो च्यार पाथ इंपोर्टेंट बते पाटा साब आप कुछ चुना कि अब तक जितने भी उमीद्वार यहां से एंपी बन करके चुने गए वह सारे के सारे आउटसाइडि थे बाहर के थे वह लोग थे जिन काई सक्षेत्र से कोई तालुक नहीं था तो यह हमारे प्रक्षमे बात यह ज्यादा जाती है कि लोगों की भावना है कि हम अपने कि आदमी को लोग से मामे बेजे जो हमारी आवाज को बुलंद कर सका है तो उस बात का भी लाव आपको कहीं होता नजर आ रहा है यह चीज भी आपके फिवर में है यह इस बात की हमने कभी चिंता नहीं कि क्यों कि जुड़े हैं सारा कारिय करता है सभी वोटर सब हमारे टच के हैं हमारे संपरक के हमारे प्यार के हमारा भाईचारा है इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता के नेताओं ने पार्टी अलग बना के कोई दूर चलिया गया लोग तो एक राजनीती की नर्शरी है उसमें से तो पतानी कितने लोगों उने ट्रे अब कुछ लोग यह मान के चल रहे हैं कि यह जो चुनाव है यह बारती जिनता पार्टी और कॉंग्रस के बीच में जाएगा और और रिजिजिनल पार्टीयों को आज में कोई जादा उचित्ते नहीं रहेगा यानि चुनाव के आखिर तक चुनाव जो है भारती जिनता और लोग यह कॉंग्रस के बीच में शिमट के रहे जाएं नहीं यह गलत है ग्रांड की स्थिति यह नहीं है कि कॉंग्रस के खिलाफ मेंडेट दिया था जन्त को को दुराचारों के खिलाफ और बीजेपी की सरकार बनाई थी और जब बीजेपी को पांच साल बरता वह उस उसको हम बनाएं वही हमारी समैश्या का निजात आपकी उमिद्वारी पिछे लोगों का ये मानना है कि आप इस पारटी के निताओं पार्टी के लोगों के थीच में एक विश्वस्वशनिय व्हक्ति के तोर पर सामने आये ये फेक्टर भी काम किया है टिकेट के लोगदल कारियेकर्ता के रूप मेरे काम किया है। बिल्कुल जमीन से अभी जमीन पे हैं। और उसका ये नतीजा तो ही के मुझे लोग से भागे उमिदवार के तोर पुलकारा गया। अब पार्टी किस कारियेकर्ता को क्या जम्यदारी देती है। जाहें वो शंकधन में में देती है चुनाओं में में देती है। आम उस काम पर खरे उतर है हमारी कोशिश लें। पर्टी तक में उन कैंड़िड़ें। दिमागर रहत जाना है P P P P P P कि ग forgi है के बात लगीजी वौश्राइव कुछ होगे क्या हिकि हम वह सर्भी उमिद्वार को जमीन के जोड़ दरहतल से जो जुदायास जनता से जो जुड़ा उगहे जनता की भावनाव को समझता वह जनता की समश्या जो थए हुर स्थी उमिद्वार सभी परदेश की भूमी से जुड़े हैं और सभी बढ़ अच्छे उमिद्वार अच्छा इन नो विदानसवा अक्षेत्रों में आपने जाना है सब में जा चुके हैं अपसे पहले या मतलब अभी कुछ ही नहीं हम जाने लग रहे हैं जा चुके हैं वैसे तो हम इन नो के न सबता है कि काफी लोग आए जानारों में जानारों में इसको लेके आपने मैसूस किया होगा कि लोग मेरे को फोलो कर रहे हैं मुझे स्पोर्ट कर रहे हैं पार्टी को स्पोर्ट कर रहे हैं तो क्या आपके लगता है कि इसमें कारीकरताओं का भी अपना रोल था या वह व आपस में जनता, संग्ठन, पार्टी, उमीदवार, सब आपस में जूड़े हुए हैं, तो वो एक स्वभाविक उत्सा था, जनता का कारिये करता का पार्टी का, जिसमें हजारों की संख्या में कारिये करता हुए, उन्हें अपना समर्तर में राश्ते बाते हैं, तो आपको इस मुहीम को जो अब चल रही है, इसको मेंटेन कर पाऊगे हैं, जैसे जैसे लोग आकलन करेंगे, उनमें तुलना करेंगे, तुलना अत्मक दृष्टी कोण में हम सब से खरे हैं, तो निश्चित रूप से आज हम जहां हैं, कई उससे और ज़्यादा कई उपर होगे, त चुनाओंगे, पता लगे रहे हैं इसकी क्या है, क्या पोजिशन है, तो अब जैजेपी को लेकि क्या सोचते हो, अब उनकी क्या प्रिस्थितियां बनेंगे हैं, अब जैजेपी एक अलग पार्टी बन चुकी है, वो सही है कि वो इंडियन नेशनल लोग दल के ही एक कोई समझ नरी ने, अब जैसे ना जी चुनाओं के बाद रिजल्ट आदे ह, वो पार्टी यह एक अब जो परिस्तियां हैं वो सहारी लिज बनाने, विगारने का काम करते हैं, अब मानलो चुनाओं में, जो रिजल्ट आते हैं, क्या आपको लग रहा है कि जैजेपी से करदा करना चाहती है जंता के अंदर लोक तंतर में इतनी बड़ी थाकत है कि सरकार के हर हथकंडों को वह दूर करके अपनी सरकार हम रहेगा तेकिन मेरे लिए संभालका भी उतना ही इंपोर्टेंट है और जुड़ा है इतना ही इसराना भी उतना ही है इंदरी भी उतना ही है निलोखेडी भी उतना ही है मेरे लिए बेलकुल सारे समान है क्योंकि क्योंकि हमारी रिष्टेदारियों के संपर कितने हैं, सब ही में आएगा हूँ, सब ही में, एक से बड़ करेगा।